हेलो दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है आपका YouTube channel AvyMank learn anything में। और इस वीडियो में आप जानेंगे पांच शॉर्टकट कीज़ के बारे में। अगर आप एक से लेकर 105 तक शॉर्टकट कीज़ के बारे में जानना चाहते हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल पर जाकर प्लेलिस्ट, शॉर्टकट की प्लेलिस्ट आप देख सकते हैं। तो चलो दोस्तों शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले इसमें हम जानेंगे कि CTRL+SHIFT+F3 का क्या यूज है। Open create name from selection dialog box. Create name क्या होता है? अगर आपको Create Name के बारे में नहीं पता है तो इसका जो शॉर्टकट है वो आप यूज नहीं कर पाएंगे। तो दोस्तों Create Name यानी कि किसी भी Range को हम एक नेम दे सकते हैं और उस नेम को हम किसी भी फॉर्मूला में या कहीं पे भी उसे यूज कर सकते हैं। तो किसी भी एक Range को हम कैसे नेम दे सकते हैं? Range आपकी ये हो सकती है या ये हो सकती है या ये एक Range हो सकती है। यहाँ मैं काउंट if x का उपयोग कर रहा हूँ। क्राइटेरिया Range, क्राइटेरिया Range में इसका ले लेता हूँ नीचे तक। तो ये आपने एक Range Define कर दी है ए टू से लेकर ए फिफ्टी थ्री तक एक ये Range है। इस Range को अगर हम Name Define कर दें तो, तो यहाँ पर हम Range की जगह पर नेम टाइप करेंगे। तो सबसे पहले क्वेश्चन यहाँ पे ये आता है कि किसी भी Range को हम डिफाइन कैसे करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर किसी भी Range को डिफाइन करने के लिए यहाँ पर मल्टीपल तरीके हैं। सबसे पहला तरीका जो आसान तरीका है, इसे सेलेक्ट कर लीजिए और यहाँ पे आपको दिख रहा होगा नेम बॉक्स और यहाँ पर आप टाइप कर दीजिए कुछ भी जो इस नेम को आप देना चाहते हैं। सपोज इस Range को नाम देना चाहता हूँ मैं स्टेट, then enter. तो आपने एक Range को डिफाइन कर लिया है। अब कैसे पता चलेगा कि Name Define हो गया है? तो यहाँ पर नेम बॉक्स पे क्लिक कीजिए तो ये आपको यहाँ पर दिख जाएगा, यानी कि स्टेट एक Range का नाम है। अब Range कौन सी है? ये Range है। अब यहाँ पर हमने क्या पहले Range सेलेक्ट किया था, अब यहाँ पर हम सिर्फ नेम टाइप करेंगे उस Range का जो कि अभी हमने क्रिएट किया था। तो उस Range का हमने क्या Name Define किया था? स्टेट। तो जैसे आप स्टेट टाइप करोगे तो नीचे आपको इस तरह सा, इस तरह का एक आइकन दिख जाएगा और इसे आप माउस एरो की के थ्रू नीचे लाकर टैप कर दीजिए जस्ट, या फिर पूरा टाइप भी कर सकते हैं, देन एंटर। तो देखा आपने यहाँ पर क्या किया, आपने एक Range को डिफाइन किया और उस Range को आपने यूज किया फॉर्मूले के अंदर।
तो यहाँ पर आपको ये समझ में आ गया कि Range को डिफाइन करने का एक तो ये तरीका है। दूसरा तरीका यहाँ पर ये है कि आप कंट्रोल F3 प्रेस कीजिए, नेम मैनेजर ओपन कीजिए। मैनेजर ओपन करने के लिए आप फॉर्मूला में भी जा सकते हैं और यहाँ पे नेम मैनेजर पे क्लिक कीजिए और ये आपको dialog box दिख जाएगा। तो यहाँ पर मैं कंट्रोल F3 दोबारा करता हूँ और न्यू पे क्लिक कीजिए। उसके बाद यहाँ पर कुछ भी आप नेम दे सकते हैं किसी भी Range को। तो यहाँ पे मैं ब्रांच दे देता हूँ। अब नीचे आइए, रेफर टू पे क्लिक कीजिए और यहाँ पर मैं ब्रांच नेम को, Range को पूरा नीचे तक सेलेक्ट कर लेता हूँ, देन एंटर। तो यहाँ पर क्या किया, इस Range को हमने डिफाइन कर दिया ब्रांच से, ब्रांच नेम से, देन ओके। तो यहाँ पर हमने दो Name Define कर लिया। देखो दोस्तों, नेम मैनेजर जैसे ही आप ओपन करते हो तो जितने भी नाम आपने डिफाइन कर रखे हैं या फिर क्रिएट कर रखे हैं तो वो सारे नेम आपको यहाँ पर दिख जाएगा। एक तो ये तरीका है, दूसरा आपका नेम बॉक्स में भी आपको दिख जाएगा दोनों, जो जितने भी नेम आपने डिफाइन किए हुए हैं। तो यहाँ पर आप ब्रांच का भी use कर सकते हैं स्टेट की जगह पे। अब मान लो आपने मल्टीपल Name Define किया हुआ है, अगर आपको पता नहीं चल रहा है कि उस Range का मैंने क्या नाम दिया है, तो एक तो उस Range को सेलेक्ट करके भी आप पता कर सकते हैं। दूसरा इसमें यह है कि आप F3 प्रेस कीजिए ओनली, तो आपको paste name dialog box open हो जाएगा और यहाँ से आप उस नेम को सेलेक्ट कर लीजिए। सपोज मैं यहाँ पर ब्रांच लेना चाहता हूँ, देन एंटर ओके प्रेस कीजिए और देन एंटर, ठीक है। तो ब्रांच में मैं यहाँ पर कॉपी कर लेता हूँ। तो अब ये हमें बता रहा है ये ब्रांच, तो ये एक ब्रांच क्या है, एक नेम है, ये टेक्स्ट नहीं है। तो ये एक Range का Name Define किया हुआ है, तो ये ब्रांच और स्टेट। तो इस तरह से आप किसी भी फार्मूला में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन यहाँ पर ये आता है कि आप CTRL+SHIFT+F3 का यूज कैसे करोगे भैया, ठीक है ना। तो CTRL+SHIFT+F3 का सपोज मान लो हमारे पास 100 कॉलम्स हैं, 100 Range है, उस 100 Range को हमें डिफाइन करना है जो भी हेडर नेम है उस नेम से। तो हम कैसे करेंगे, एक एक करके करेंगे तो हमें ज़्यादा टाइम लग जाएगा। तो उसी के सोल्यूशन के लिए यहाँ पर इन्होंने दिया है शॉर्टकट कीज है जो CTRL+SHIFT+F3, या फिर फॉर्मूला में आप टैब में जाओगे तो यहाँ पर आपको दिख जाएगा क्रिएट फ्रॉम सिलेक्शन, यानी कि आपने जो सेलेक्ट किया उसी में से आपको क्रिएट करना है। यहाँ पर आप शॉर्टकट भी देख रहे हो CTRL+SHIFT+F3, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पर पूरी टेबल को सिलेक्ट कर लेता हूँ अब मैं यहाँ पर control shift F three press करता हूँ तो आपके सामने यहाँ पर एक इस तरह का एक डायलॉग बॉक्स ओपन होगा, क्रिएट नेम फ्रॉम सिलेक्शन। तो आपको टॉप में रो में यानी कि आपके जो भी हेडर हैं और हेडर को हम नेम के थ्रू यूज करने वाले हैं, रेंज के नेम के थ्रू यूज करने वाले हैं, इसलिए हम यहाँ पर टॉप रो पे क्लिक करेंगे, ना कि लेफ्ट कॉलम पे। लेफ्ट कॉलम का भी अभी आपको मैं करके दिखाऊंगा। तो टॉप रो में नेम यहाँ पर स्टेट, ब्रांच, ब्रांच कोड और सेल है ना, तो यहाँ पर ओके प्रेस कर दीजिए। तो ये ओके प्रेस करने से क्या होगा, जितने भी हेडर नेम है जो कि स्टेट, ब्रांच, ब्रांच कोड और सेल्स, ये सारे नेम डिफाइन हो गए हैं इस वाली नीचे वाली रेंज पे। तो हमें देखना है कैसे बताया था अभी मैंने, कंट्रोल एफ थ्री प्रेस करोगे तो हमने यहाँ पर नेम डिफाइन, जितने भी नेम आपने डिफाइन किए हुए हैं वो सारे आपको यहाँ पर डिस्प्ले हो जाएगा। यहाँ पर ब्रांच हमने डिफाइन किया, ब्रांच कोड, सेल और स्टेट। तो देखा, तो ये शॉर्टकट तरीका है, आपको टेबल को पूरी सिलेक्ट करना है, control shift F three press करोगे तो आप टॉप पे क्लिक करोगे और देन एंटर मार दोगे या फिर ओके प्रेस कर दोगे। अब मैं यहाँ पर आपको बता रहा था कि मैं कंट्रोल शिफ्ट एफ थ्री, अब मैं लेफ्ट का यूज करके बताऊंगा। टॉप रो में अब हेडर हमारे यहाँ पर कहाँ पर है, इस वाले लेफ्ट में है, तो यहाँ पर लेफ्ट कॉलम को सेलेक्ट करूँगा और ओके प्रेस कर दूंगा। अब ये पूछ रहा है कि इस नेम से तो आपने पहले भी नेम डिफाइन किया था, इसे रिप्लेस करना है, यस, तो मैं रिप्लेस कर दूंगा। तो अब यहाँ पर आप देखोगे तो इसका रेंज अलग हो गया। पहले स्टेट ब्रांच पे देखो, तब ये वाली रेंज को हमने डिफाइन कर दिया है ब्रांच नेम से। पहले ये वाली रेंज डिफाइन हो रखी थी, अब ये कर दिया, क्योंकि हमने यहाँ पे क्या किया था, इस टेबल को सेलेक्ट करके कंट्रोल एफ थ्री प्रेस करके और लेफ्ट कॉलम पे, यानी कि create name from value in the left column, जो भी लेफ्ट कॉलम में है उस नेम को हमें डिफाइन, उस नेम से हमें इस रेंज को डिफाइन करना है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ ये आपको समझ में आया होगा कि कंट्रोल शिफ्ट एफ थ्री का हम कैसे यूज करते हैं। तो दोस्तों अब हम आगे बढ़ते हैं दूसरे नंबर पर, यानी कि 107 नंबर पर है control shift F four next command. अब दोस्तों अगर मैं कुछ भी फाइंड करता हूँ कंट्रोल एफ थ्रू के थ्रू में ये डायलॉग बॉक्स ओपन कर लिया है मैंने, यहाँ पर मैं हरियाणा फाइंड करता हूँ, फाइंड नेक्स्ट, ठीक है। एक बार मैंने फाइंड कर लिया, उसके बाद क्लोज कर दिया। अगर मैं दोबारा फाइंड करना चाहता हूँ कंट्रोल हरियाणा को, तो मुझे दोबारा ओपन करना पड़ेगा कंट्रोल एफ के थ्रू ये डायलॉग बॉक्स, फिर मैं फाइंड नेक्स्ट नेक्स्ट करूँगा, फिर फाइंड करूँगा, ठीक है ना। अगर इसे मैं क्लोज कर देता हूँ, अब मैं दोबारा अगर इसे फाइंड करना चाहता हूँ तो मैं उसे ओपन नहीं करूँगा और मैं सिर्फ क्या प्रेस करूँगा, control shift F three, control sorry control shift F four, control shift F four. तो आप कंट्रोल शिफ्ट एफ फोर जो फाइंड कर रहे हो ना, देख रहे हो, तो सिर्फ ये फाइंड कर रहा है, फाइंड नेक्स्ट की कमांड आपको करके दे रहा है ये, जो कि आप पहले कंट्रोल एफ के थ्रू फाइंड नेक्स्ट इस तरह से कर रहे थे। फाइंड नेक्स्ट करने के लिए आपको Find and replace dialog box आपको ओपन करना पड़ रहा था। तो इसकी जगह पे आप क्या करोगे, CTRL+SHIFT+F4 प्रेस करोगे। अब आगे बढ़ते हैं, 108 नंबर पर है CTRL+SHIFT+F6, switch to the next tab in dialog box and the Excel book. दोस्तों अगर आपने, अगर आपको पता होगा कि कंट्रोल टैब का जो क्या यूज है, तो सेम कमांड आप CTRL+SHIFT+F6 से भी कर सकते हैं। तो कंट्रोल टैब क्या करता है, कंट्रोल टैब करता है आपकी जितनी भी वर्कबुक ओपन हो रखी है सिर्फ उसी में ये स्विच करेगा, यानी कि इसी में ये मूव होगा कंट्रोल टैब, या फिर आप control F, CTRL+SHIFT+F6 press कीजिए, कंट्रोल टैब या CTRL+SHIFT+F6 प्रेस कीजिए, तो ये सेम कमांड होता है। उसी तरह से अगर आपने कोई डायलॉग बॉक्स ओपन किया हुआ है, यहाँ पर आप कंट्रोल टैब कर रहे हो तो नीचे जो ऊपर टैब दिख रहे है इसमें ये मूव हो रहा है। उसी तरह से इसको मूव करने के लिए CTRL+SHIFT+F6 भी आपको प्रेस करना होगा अगर आप कंट्रोल टैब का यूज नहीं करना चाहते हैं तो। तो दोस्तों CTRL+F6 जो डायलॉग बॉक्स में जो टैब में स्विच करने के लिए यूज करते हैं ना, ये किसी किसी वर्जन में काम नहीं करता है, तो इसका ध्यान रखिएगा। यहाँ पर आप कंट्रोल टैब यूज कर लीजिए उसकी जगह अगर नहीं हो रहा है तो। तो मेरा मकसद था कि CTRL+SHIFT+F6 का क्या यूज है वो बताने का। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ ये आपको समझ में आ गया होगा। अब हम आगे बढ़ते हैं 109 नंबर वाले शॉर्टकट कीज पे, जो कि कह रहा है CTRL+SHIFT+F12, जो कि आप कंट्रोल पी के थ्रू जो कमांड स्पेशल, आ, यूज करते थे प्री-, प्रिंट प्रीव्यू देखने के लिए या प्रिंट देने के लिए, ठीक है ना, तो सेम कमांड आप CTRL+SHIFT+F12 से भी कर सकते हैं। तो दोस्तों Excel में या फिर कंप्यूटर में एमएस ऑफिस का जो भी लीजिए, उसमें आपको एक काम को, एक एक्शन को करने के लिए मल्टीपल शॉर्टकट और मल्टी-, मल्टीपल तरीके होते हैं। तो इसका सिंपल सा यूज था। अब हम बात करेंगे control shift F, CTRL+SHIFT+7 का। इसका भी सिंपल सा ही यूज है। अगर इसको मैं, अ, आउटलाइन बॉर्डर देना चाहता हूँ तो मैं जस्ट प्रेस करूँगा CTRL+7, तो आप देखोगे यहाँ पर ये हो गया है। CTRL+SHIFT+7 में प्रेस किया और ये आउटलाइन हो गया। तो इस तरह का अगर आपको आउटलाइन देना है तो आप यूज कर सकते हैं क्या, CTRL+SHIFT+7, जो कि 7 और एंड पर्सन नम वाला। हमें 7 प्रेस नहीं करना है, हमें प्रेस करना है जहाँ पर एंड पर्सन भी आपको दिख रहा है। तो आशा करता हूँ दोस्तों इस वीडियो में आपने ज़रूर कुछ नया सीखा होगा। अगर आपने कुछ नया सीखा है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। तो दोस्तों ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए, इंटरेस्टिंग टॉपिक्स के लिए मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।